अब आप देखिए, प्री जी एस्टी पुजिशन क्या था, आएक मैनिफाक्ट्रर था, उसने थाउजन रुपीज का समान लिया, अपना 10% प्रॉफिट आड किया, उसके उपर उसने अपना प्रॉफिट लगाया 10%, बैक लगाया 10%, सेल प्राइस था 1331, उससे होल सेलर ने ल रिटेलर ने उससे लिया, रिटेलर ने वाट का क्रेडिट ले लिया, ऐसे करते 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 कंजूमर को जो प्राइस पड़ा, वो पड़ा 1611, यह था प्री जी एस्टी, अब आप आप हैं, पोस जी एस्टी, पोस जी एस्टी में भी यही लेजिए, मैनिफाक्ट्रर ने 1, 1,000 रुपीज का लिया, उसने प्रॉफिट लगाया 10% का 1,100 का, अब हम जी एस्टी रेट 20% ले लेते हैं, क्योंकि जी एस्टी में वाट भी है, एक्साइज भी है, सेस भी है, और सर्विस टैक्स भी है, जो जी एस्टी 220 हो गया, यहां उसका प्राइस पड़ा 1320, यहां फरक क्या आ गया, जो होल्सेलर ने इस पूरे 220 का क्रेडिट ले लिया, इसलिए होल्सेलर को भी प्राइस 1100 का पड़ा, फिर उसने अपना प्रॉफिट मार्जिन लगाया 10%, उसके बाद उसने जी एस्टी लगाया 20%, यहां प्राइस पड़ा 1452, फिर रीटेलर ने यहां प प्राइस तू कंजिऊमर, प्री जी एस्टी में था 1611, पोस्टी में सेम प्रॉड़क्ट पड़ा 1597, और कस्टमर को गेन हुआ 14 रूपीज, टैक्स का तू गर्मेंट थे प्री जी एस्टी में 256, पोस्टी जी अस्टी में 266, गर्मेंट को प्राफिट हुा 10ॅρ10 प्रॉब्लम क्या है बिजनस क्लास को, बिजनस क्लास को प्रॉब्लम है कि पहले वो इस पर डील नहीं करते थे, पहले वो ऐसी पर्ची पर डील करते थे, और अब ये पर्ची उनकी चलने ही दें क्योंकि वो टैक्स प्रकेट में आ गए है, अब सब लोग वाट्साप पे with us.